नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime Tv, मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं Badi Charcha. Coronavirus के बढ़ते हुए मामलों ने भारत की सांसें आफत में डाल दी थी। अभी भी भारत से कोरोना का खतरा टला नहीं है। बीते 24 घंटों में 1,32,364 नए कोरोना केस आए और 2713 संक्रमितों की जान चली गई। वहीं 2,07,000 लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। देश के बड़े बड़े राज्यों में हालत बद से बदतर होते जा रहे हैं। महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार जैसे राज्यों की हालत इतनी खराब हो गई है कि यहाँ का हेल्थ सिस्टम आईसीयू पर आ गया है। कोरोना की दूसरी लहर के प्रकोप का इतना बढ़ने का मुख्य कारण सिर्फ और सिर्फ लापरवाही थी, तो इसलिए अभी खतरा टला नहीं है। आइए बताते हैं कैसे। अभी भी भारत में रोजाना के केसों के टारगेट में गिरावट नहीं हो रही है। दूसरा कारण, एक्टिव केस के मामलों में भारत दूसरे नंबर पे है। तीसरा कारण, अभी भी सबसे ज्यादा मौतें भारत में ही हो रही हैं। चौथा कारण जो है वो है भारत में भले ही 22 करोड़ से अधिक वैक्सीन लग गई हो, लेकिन हमारी जनसंख्या के हिसाब से ही काफी कम है। भारत में अभी सिर्फ 13% आबादी को टीका और करीब 4% आबादी को दोनों टीके लग गए हैं। पांचवा कारण, वैक्सीन को लेकर ग्रामीण क्षेत्रों में फैला अंधविश्वास। तो ये तमाम कारण हैं जिसके चलते जो कोरोना की तीसरी लहर है वो घातक साबित ना हो जाए, इसको लेकर तैयारियां दुरुस्त करने की जरूरत है। तो आज का बड़ा सवाल यही है कि कहीं लापरवाही ना पड़ जाए भारी। तो वही इस चर्चा पर इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर आदर्श जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर आदर्श।
जी नमस्कार मैम।
मैं आपसे सबसे पहले जानना चाहूंगी, कारण हमने बताया कि किस वजह से जो कोरोना है उसको हम हल्के में नहीं सकते, लेकिन जिस तरह से अनलॉक की प्रक्रिया शुरू की गई है, वहीं जहां अभी लॉकडाउन भी लगा हुआ है, वहां की भी स्थिति हम यही देख रहे हैं, यही समझ पा रहे हैं कि लोग घरों से बाहर निकलना शुरू हो गए हैं। उन्हें कहीं ना कहीं ये लगने लग गया है कि अगर कोरोना के जो आंकड़े हैं उसमें कमी दर्ज की जा रही है तो जो कोरोना का खतरा है वो भी कम हो गया है। लेकिन आपको लगता है कि कहीं ये लापरवाही भारी ना पड़ जाए?
जी जी बिल्कुल, मैं डॉक्टर आदर्श त्रिपाठी जर्मन होम्योल। मैं बताना चाहूँगा कि जो आपका बहुत ही सही क्वेश्चन है और ये लापरवाही कहीं ना कहीं हम लोगों को थर्ड लहर की तरफ भी ले जा सकती है, क्योंकि जिस हिसाब से लोगों के अंदर का भय जो है समाप्त हो गया है कि अब जल्दी से लॉकडाउन खुले और लोग स्वतंत्र होके जो है अपने अपने कार्यों को शॉपिंग कर सकें, ये कर सकें, तो उस तरह से नहीं है। ये इसका जो है अनुपालन हमें जो है अभी लगभग काफी समय तक करना पड़ेगा और अगर इन चीजों का ध्यान नहीं रखेंगे, चाहे वो मास्क का हो, चाहे सैनिटाइजर का, चाहे भीड़ का, और चाहे वो हम अपनी चीजों को लेके कि पहले से संक्रमित है किसी भी चीज से, तो हमें जो है उस हिसाब से अभी प्रिकॉशन लेना है। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं अगर लापरवाही रही तो हमें ये थर्ड वेव की तरफ जा सकती है और थर्ड वेव इतनी घातक होगी जिसको मतलब जिसका प्रकोप जो है हम कह सकते हैं सरकार के हाथ में भी संभालने के लिए जो है बहुत ही लाले पड़ जाएंगे, क्योंकि लोगों की संख्या बहुत ज्यादा है और हमारे यहाँ जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं वो काफी ज्यादा कम है। तो इसलिए हमें जो है उन चीजों को, क्योंकि अब जैसे पहले शहरों में होता था, अब गाँवों में देखने को केसेस मिल रहे हैं, तो इसलिए हमें जो है उन चीजों से जो हमारे साथ घटनाएं घटित हुई हैं उनसे हमें सीखना चाहिए और उसको अनुपालन करना चाहिए। जो लॉकडाउन अनलॉकडाउन ये जो हो रहे हैं, इनके द्वारा हमें जो है ये सीखने को मिलता है कि हमें जो है जरूरी कार्यों के लिए ही बाहर निकलना है, विशेषकर उन कार्यों के लिए जो इंटरनेट से हो सकते हैं या मोबाइल से हो सकते हैं, उनको जो है उसी तरह से किया जाए और अगर लापरवाही नहीं ज्यादा।
बिल्कुल, इस चीजों पर ध्यान रखना है और अभी भी लापरवाही, जी बिल्कुल डॉक्टर आदर्श, लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि जिस तरह से लोग एक तरह कहीं ना कहीं लोग निश्चिंत हो गए हैं कि अब जो दूसरी लहर है उसमें आंकड़े कम आने लग गए हैं, लेकिन लोगों को ये भी समझने की जरूरत है कि जो तीसरा कारण हमने बताया था कि अभी भी सबसे ज्यादा मौतें भारत में हो रही हैं, लगातार मौतों का आंकड़ा भी कम नहीं हो रहा है।
जी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कहना। जी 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 बिल्कुल सही कह रहे हैं, क्योंकि लोगों ने जो है जब लॉकडाउन लगा दिए गए हैं तो उससे जो है काफी ज्यादा हद तक लोग जो है घरों में रहे हैं, तो उससे जो है थोड़ा सा कंट्रोल में हुआ है। लेकिन जो है जो पहले से इन्फेक्टेड थे या जो है उन जगहों पे पहुंच गए हैं जिनमें अंदर था, और तो उसको देखते हुए उनको स्वास्थ्य व्यवस्थाएं ना मिल पाने की वजह से जो है भारत में मौतों का, क्योंकि स्वास्थ्य के मामले में बात करें तो अब फिलहाल जो है इससे जो है एक चीज और चेक हो रही है कि हमारे भारत की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं कैसी है, क्योंकि किसी भी देश की जो है स्वास्थ्य और शिक्षा ये दोनों ही उसका जो है आधार होती है और वो दोनों जो है आज चेक करने को मिल रही है।
जी
तो इसलिए जितनी बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्थाएं होंगी उतना जीवन हमारा उसके अनुसार जो है अच्छा रहेगा। तो इसलिए जो है हर व्यक्ति को ये ध्यान रखना है कि हम उस हाई टेक्नोलॉजी के साथ नहीं है, हमारे पास जो है एक लिमिटेड साधन है, इसके द्वारा ही अपने आप को बचाना है। तो अगर हम खुद स्वयं जो है इस पे प्रयास करेंगे तभी जो हम इससे काफी निजात पा सकते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर आदर्श, और मैं ये भी जानना चाहती हूँ जिस तरह से लगातार जो मौतें हो रही हैं, पहले ये कहा गया था कि जो पहले जो वेव आई उसमें 45 से अधिक लोगों को संक्रमित किया, ये देखने को मिला। दूसरी लहर में जो युवा थे उनको ज्यादा संक्रमित किया।
जी
तीसरी लहर में ये दर्शाया जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो लहर है वो बच्चों के लिए घातक साबित होगी।
जी
वहीं महाराष्ट्र के जो अहमदगढ़ में 10,000 बच्चे संक्रमित हुए, तो ये जो चिंताएं हैं वो और ज्यादा बढ़ती चली जा रही हैं इन वजह से।
जी बिल्कुल आपने मैम सही क्वेश्चन कहा, क्योंकि ये जो कोरोना है ये क्या कर रहा है, अपने जो है प्रारूप को चेंज कर रहा है। इसका जो जीनोम है वो ह्यूमन जीनोम है और ह्यूमन जीनोम में जो है ये हर बार जो है अपने आप को कुछ ना कुछ चेंज कर रहा है। जो इसका क्लोम है वो क्या कर रहा है, पहले जैसे बुढ़ों में और बाद में वृद्ध आश्रमों से होते हुए यंग में, यंग के थ्रू जो है बच्चों में, तो ये कहीं ना कहीं जी इसका जो वेरिएंट है अपने आप को चेंज कर रहा है।
और ये कहीं ना कहीं अब जो है बच्चों के लिए घातक हो सकता है, क्योंकि अभी तो बच्चों को वैक्सीन भी जो नहीं प्रोवाइड हो पाए हैं, इस वजह से जो है उनके लिए और संवेदनशील। तो इसलिए हमें अपने बच्चों को काफी हद तक ध्यान रखना है, उनको और दूसरे के पड़ोस के बच्चों को जो है मिलने नहीं देना है, ज्यादा थोड़ा प्रिकॉशन रखना है, कम से कम निकलने देना है। तो इन सब चीजों को अगर थोड़ा सा हम ध्यान रखेंगे तो इस थर्ड लहर से जो है काफी हद तक बचा जा सकता है।
जो पहला सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा है डॉक्टर आदर्श, वो वैक्सीन को माना जा रहा है, लेकिन जिस तरह से हम वैक्सीन देने की जो प्रक्रिया है उसमें जिस तरह से हम देख रहे हैं कि अभी इतनी बड़ी उछाल नहीं दर्ज की गई।
जी
हालांकि भारत जो है वो वैक्सीन का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा निर्माता है, उसके बावजूद भी 3 से 4% ही अभी तक वासियों को वैक्सीन की डोज दी गई है।
जी जी
तो क्या लगता है आपको, जो ये लक्ष्य एक जो तय किया जा रहा है, लगातार ये बोला जा रहा है कि जुलाई से हम 1 करोड़ प्रतिदिन डोज लगाने की ये प्रक्रिया शुरू करेंगे, तो आपको लगता है क्या ये संभव हो पाएगा?
जी, सही क्वेश्चन है आपका। मैं बताना चाहूंगा, देखिए वहां से सरकार की तरफ से तो जो है जो बनाया जा रहा है, वो चाहे जो प्रोडक्शन हो, चाहे जो उसको सप्लाई को लेवल के लेकर, लेकिन जो यहाँ पे व्यवस्थाएं जो है जो स्तर पे देखी जा रही हैं उनमें कहीं ना कहीं लापरवाही हो रही है। इसको जो है एक ब्रॉड स्तर पे क्योंकि लेना चाहिए और प्रॉपरली जो है आज सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है, तो बहुत से लोग हैं अभी रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है, बहुत लोगों को जो है कुछ टाइम अलग मिल रहा है, कभी कुछ, तो बहुत सी अनियमितताएं देखने को मिल रही हैं। तो इसमें जब ये हाई लेवल पे जो है अथॉरिटीज जो है इस पे जो है अपना पार्टिसिपेशन देंगी तभी ये पॉसिबल, क्योंकि भारत जो है जनसंख्या के मामले में बहुत बड़ा है और इतने लोगों को वैक्सीन।
राजेश ठीक है, डॉक्टर आदर्श, इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर राजेश प्रजापति जी भी जुड़ गए हैं, तो बहुत बहुत स्वागत है आपका भी। जी आप डॉक्टर आदर्श, आप अपनी बात को कंप्लीट कर सकते हैं।
जी मैम, तो जनसंख्या के हिसाब से काफी बड़ा है, तो इसलिए जो है हमें जो है एक ऐसी रणनीति को जो है अपनाना पड़ेगा जिसके द्वारा हर एक व्यक्ति तक जो है इसका जो है सही तरीके से पहुंच जाए, या प्रॉपरली जो चैनल्स हैं उनको जो है इसमें जब तक पार्टिसिपेट नहीं किया जाएगा तब तक ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये एक जो है सरकारी अस्पताल से या जो है कुछ प्राइवेट अस्पतालों के द्वारा जो है इतनी बड़ी पॉपुलेशन को कंट्रोल नहीं किया जा सकता है, सबको वैक्सीन नहीं मिल सकता है।
जी
तो इसको कहीं ना कहीं सरकार को जो है वो दवाओं की चीजों की कमी नहीं है, लेकिन कमी कहीं ना कहीं जो है सिस्टम में थोड़ी सी है कि इसको हर व्यक्ति तक कैसे पहुंच जाए सही तरीके से, इसको जो है इस पे जो है विचार करना है और इसको जो है हर व्यक्ति तक पहुंचाना है।
ठीक है, डॉक्टर राजेश से मैं पूछना चाहूंगी कि आपको क्या लगता है, हम लगातार इस पर चर्चा कर रहे हैं कि जिस तरह से अभी फिलहाल जो वेव है थर्ड वेव, उसकी आशंका जताई जा रही है, वहीं कई जगहों पर अनलॉक की स्थिति भी पैदा कर दी गई है, जहां लॉकडाउन है वहां पर भी लोग घरों से बेझिझक होकर बाहर निकल रहे हैं और ये नहीं समझ रहे कि अभी कोरोना के मामले कम हुए हैं, गया नहीं है कोरोना, तीसरी लहर आने का इंतजार है।
जी कीर्ति जी नमस्कार, धन्यवाद आपने मुझे इस चर्चा में आमंत्रित किया। कीर्ति जी आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि लोग फिर से लापरवाह नजर आ रहे हैं। जैसे जैसे केसेस कम हुए वैसे नजर आ रही है। शिथिलता सिर्फ प्रशासन में नहीं नजर आ रही है, शिथिलता जो लोगों का अपना खुद का आचरण है उसमें भी नजर आ रही है। कीर्ति जी मैं आपके माध्यम से और आपके चैनल के माध्यम से ये बात बताना चाहूँगा अपने सभी देशवासियों को जो भी मेरी बात सुन सकते हैं कि सर देखिए, आप किसी वैक्सीन के फेर में मत पड़िए, इसके चक्कर में बहुत ज़्यादा मत पड़िए। फिलहाल के लिए जो साइंटिफिक तरीके से एक सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो हथियार है आपका कोरोना के खिलाफ, वो कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर है। यानी आपका जो व्यवहार है वो इस प्रकार का होना चाहिए कि आपको कोरोना होने की आशंका कम से कम पड़ जाए। जाहिर सी बात है कीर्ति जी की हम लोगों के लाइफ स्टाइल में, हमारे जीवन शैली में मास्क एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रख सकता, लेकिन फिलहाल मास्क को ऐसे समझिए जैसे छाता, जो समुद्र के किनारे वाले हिस्से होते हैं, जो कोस्टल एरियाज होते हैं, उनमें अक्सर बारिश हो जाया करती है, तो लोग क्या करते हैं, अपने साथ जब भी निकलते हैं तो छाता लेके निकलते हैं। तो मैं आपके माध्यम से अपने लोगों से गुजारिश करूंगा कि हो सकता है कि आपको हर समय मास्क पहनना अनकंफर्टेबल लगे, लेकिन आप मास्क हमेशा अपने साथ कैरी करिए। और जब भी आपको लगे कि आप ऐसी स्थिति में हैं कि या तो आप स्वयं या कोई दूसरा व्यक्ति आपके 1 मीटर के दायरे के अंदर आ सकता है, तो आप तुरंत मास्क पहन लें। ये बातें जो मैंने अभी तक बताई ये ओपन स्पेस के लिए, कि जैसे आप टहलने के लिए निकले, आपने मास्क पहन ली, अगर आपको लगता है कि ऐसे लोगों के पास जा रहे हैं या किसी ग्रुप में जा रहे हैं तो मास्क पहन लीजिए। दूसरा, जो इंडोर्स में हम लोग रहते हैं, इंडोर्स में रह के काम कर रहे हैं, हमारा लोगों से अनुरोध है कि कोशिश करें कि बहुत बड़े पैमाने पर वर्क फ्रॉम होम करने की कोशिश करें। वर्क फ्रॉम होम जब हम करते हैं तो हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना होता है कि जो एम्प्लॉय होता है किसी भी कंपनी का एक टूल होता है, एक यंत्र होता है। तो अगर एक यंत्र सही दिशा में काम करेगा, सही तरीके से काम करेगा, तो जो प्रोडक्टिविटी है उस कंपनी की बढ़ जाएगी। तो कंपनीज को भी इस बात पे ध्यान रखना चाहिए कि जब हम वर्क फ्रॉम होम करवा रहे हैं तो उस समय कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉलो करते हुए एम्प्लॉयज कैसे हेल्थ को अच्छी रखें। तो ले देखिए, जो अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कीर्ति जी हमारे देश में, वो कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर को, जैसे हम डेली खाना खाते हैं, डेली पानी पीते हैं, अपनी नित्य क्रियाएं करते हैं, वैसे कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर भी हमारे जिंदगी का एक हिस्सा होना चाहिए। क्यों? उसकी दो वजह है। पहला ये वायरस अभी गया नहीं है, वायरस वायरस है और फिर से वापस आ सकता है, ऐसी पूरी संभावना है। दूसरा, जब तक वायरस से लड़ने का कोई और इफेक्टिव तरीका नहीं आ जाता या कोई और अच्छी तरह से ऐसी वैक्सीन नहीं आ जाती कि हम सबको बड़े आसानी से लगा सकें और उसकी इम्यूनिटी भी काफी लंबे समय तक रहे, तब तक हमें जो हमारा मुख्य हथियार है मास्क और फिजिकल डिस्टेंसिंग यानी कोरोना अप्रोप्रिएट बिहेवियर, उसका पूरी तरह से ध्यान रखना चाहिए।
एंटीबॉडी प्रोटेक्शन जिसकी बात की जा रही है वो कैसे मिलेगी? क्या लगता है आपको कि किस तरह से एंटीबॉडी प्रोटेक्शन मिल पाएगी? क्योंकि पहले ही डोज इतने दिन में, उसके बाद 28 दिन बाद दूसरी डोज मिल रही है।
जी कीर्ति जी, आपने जो भी सवाल पूछे हैं, ये जो एंटीबॉडी जिसके बारे में आपने पूछा, ये बहुत नई विधा है, नई प्रक्रिया है। इसको अभी तक मैंने कभी इस्तेमाल नहीं किया और हो सकता है जब तक ये इतनी सर्वसुलभ हो और इतनी आसानी से अवेलेबल हो कि मेरे जैसे डॉक्टर इस्तेमाल करने लायक हो, तब तक शायद मुझे लगता है कि रियलिटी हमें तभी पता चल पाए। फिलहाल के लिए मैं आपसे यही बोलूँगा कि ये सारी एंटीबॉडीज ये भी आती हैं, ये पैसिव इम्यूनिटी का एक हिस्सा है। पैसिव इम्यूनिटी मतलब इम्यूनिटी एक तरह से होती है कि आप स्वयं खुद में एंटीबॉडीज बनाएं, दूसरा क्या होता है आपको मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज दी जाए या पैसिव एंटीबॉडीज दी जाए। तो क्योंकि ये पैसिव है, आपके अंदर इनकी खुद की निर्धारक क्षमता नहीं, तो ये बिल्कुल वैसे ही है कि ऐसे समझ लीजिए कीर्ति जी कि किसी के शरीर में खून का बनना बंद हो गया। अब अगर किसी के शरीर में खून का बनना बंद हो गया है तो भी आप उसको जिंदा रख सकते हैं हर 10 दिन पे 15 दिन पे खून चढ़ा के। लेकिन अगर आप सोचें कि एक 80 साल तक किसी ऐसे व्यक्ति को जिंदा रखना है जिसके अंदर खुद खून नहीं बन रहा है, तो 80 साल तक हर 15 दिन पे उसको खून चढ़ाना ऑलमोस्ट नामुमकिन होगा, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो जो इलाज जो सर्वसुलभ सही तरीके से हमारे पूरे देश में अप्लाई हो सकता है, जिससे हम भारी मात्रा में लोगों की जान बचाने का प्रयास कर सकते हैं, हम उस पर ध्यान देना चाहिए, ना कि इन हाई फाई नए विज्ञान के शुगुफों में।
डॉक्टर राजेश, हम वैक्सीनेशन की बात कर रहे हैं, भारत में भले ही 22 करोड़ से अधिक वैक्सीन लग गई हो, लेकिन असलियत यही है कि हमारे पास जनसंख्या के हिसाब से बड़ी चुनौती है, बड़ा लक्ष्य है जिसे हमें तय करना है, वो सफर है। लेकिन 1 करोड़ प्रतिदिन जुलाई के पहले दिन से लगाने की बात कही जा रही है। टारगेट बहुत बड़ा है, क्या लगता है आपको सरकार क्या इसमें सफल हो पाएगी जो 1 करोड़ का टारगेट? क्योंकि अभी भी कई जगह ऐसी हैं जहां पर वैक्सीनेशन की कमी के चलते या तो वो सेंटर्स बंद कर दिए गए हैं, या कई राज्य ऐसे सवाल खड़े कर रहे हैं कि वैक्सीनेशन की कमी है इसलिए वो ये वैक्सीनेट नहीं कर पा रहे हैं लोगों को।
जी कीर्ति जी, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा आपको इस सवाल के लिए। कीर्ति जी, भारत देश के सामने वैक्सीन एक बहुत उपयोगी हथियार की तरह उपस्थित हुआ है, जिसको हम लंबे मतलब बहुत भारी पैमाने पर इस्तेमाल करके मतलब बहुत सारे लोगों को वैक्सीनेट करके उनकी जान बचा सकते हैं। लेकिन वैक्सीन की अपनी कुछ लिमिटेशंस हैं। हालांकि जिस प्रकार से मैं देख रहा हूँ कि आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी और उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं श्री योगी आदित्यनाथ जी, ये लोग मैं देख रहा हूँ दिन रात लगे हुए, इन्होंने अपना पूरा जीवन न्यौछावर कर दिया कि किसी प्रकार से वैक्सीन देश के लोगों को मिले। लेकिन समस्या वैक्सीन नहीं है कीर्ति जी, समस्या हमारी जनसंख्या है।
जी
वैक्सीन भारत में सिर्फ वैक्सीन से हम कोरोना को नहीं हरा सकते, ऐसा मेरा मानना है। ये हो सकता है मैं गलत सोच रहा हूँ, लेकिन उसके पीछे मैं आपको जो मेरा लॉजिक है, जो मैं सोचता हूँ वो बताता हूँ। देखिए, वैक्सीन एक एंटीजन है और खुद वायरस भी एक एंटीजन है।
यानी वायरस ओरिजिनल एंटीजन हो गया और वैक्सीन उसी एंटीजन का एक रेप्लिका, उसी की एक कॉपी या जीरोक्स कॉपी, जो आपके अंदर बीमारी नहीं पैदा करेगी लेकिन बीमारी से बच सकें ऐसी प्रतिरोधक क्षमता बना सकती है।
जी।
वैक्सीन ये काम करती है। मुझे 2 बार कोरोना हुआ है, अक्टूबर में भी हुआ 2020 में और अभी 2021 अप्रैल में भी हुआ। मैं अपने कुछ पर्सनल एक्सपीरियंसेस बताता हूँ जो मैंने इसमें ऑब्जर्व किया। ना सिर्फ मुझे हुआ बल्कि मेरे परिवार में हुआ। मेरे परिवार में मेरी एक 3 साल की बच्ची भी है और एक 75 साल के मेरे पत्नी के पिताजी यानी कि मेरे ससुर जी, और बाकी हम 5-6 लोग।
जी,
तो मेरा जो तजुर्बा रहा, क्योंकि मैं अपने बारे में बता दूं, मैं MBBS मैंने KGMC Lucknow से किया था। बहुत प्रीमियर इंस्टीट्यूट है जहाँ का क्लिनिकल जो नॉलेज है बहुत अच्छा माना जाता है। मैं अपने टाइम का प्री मेडिकल टाइम का टॉपर भी था। पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने बनारस BHU से करा, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से। वहाँ का भी जो मेडिकल फैकल्टी है, इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस, बहुत अच्छा माना जाता है। और दूसरा, क्योंकि मैं इस घटना से स्वयं गुजर चुका हूँ तो मैं पूरी ईमानदारी से चीज़ों को बताना चाहता हूँ। तो उस लिहाज से जो मेरा तजुर्बा रहा है अक्टूबर में इन्फेक्शन का और जो अप्रैल में इन्फेक्शन था, दोनों का बहुत अलग रहा है।
जी।
जो अक्टूबर में इन्फेक्शन था यानी कि जो फर्स्ट वेव में हुआ था, वो बहुत साधारण इन्फेक्शन था, सिंपल सा था। उसमें हमारे परिवार में सिर्फ जो ऐसे व्यक्ति जिनकी उम्र 70 साल के ऊपर थी उनको समस्या हुई, लेकिन उनको भी हमने ऑक्सीजन और सपोर्टिव ट्रीटमेंट से यानी कि L2 care से बचा लिया था। इस बार हमारे घर में 2 लोग ऐसे थे, मतलब सभी लोग ऐसे थे जिनको इन्फेक्शन भी हो चुका था और एक लोग ऐसे थे जिनको वैक्सीन भी लग चुकी थी। मेरी पत्नी भी डॉक्टर है, गवर्नमेंट सेक्टर में काम करती है, उनको वैक्सीन लग चुकी थी। मैं प्राइवेट सेक्टर में डॉक्टर हूँ, काम करता हूँ, मेरा वैक्सीन के लिए नाम आया था, लेकिन मैंने कहा क्योंकि मैं अभी अक्टूबर में इन्फेक्शन से रिकवर हो चुका हूँ तो मुझे जब नेचुरल एंटीजन से इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी तो वैक्सीन की आवश्यकता नहीं है। हालांकि मैं गलत था।
अब तो ये भी कह दिया कि 10 महीने तक एंटीबॉडी आपके अंदर बन जाती तो आपको कोविड का खतरा नहीं है अगर आप एक बार पॉजिटिव हो चुके हैं।
तो जी नहीं है ऐसा कह रहे हैं, जबकि ये भी गलत है। उसका रीजन मैं बताऊं, क्योंकि ये जो 6 महीने गुजरे मेरे जिसमें मैं 2-2 बार इन्फेक्ट हुआ और मेरी वाइफ वैक्सीन लेने के बावजूद फिर कोरोना इन्फेक्टेड हुई। आप समझो, मैं हस्बैंड वाइफ अगर हम एक कपल की तरह काम करें, एक ऐसे कंपेरेबल ग्रुप की तरह जिसमें दोनों को पहले इन्फेक्शन हो चुका है कोरोना को, एक को इन्फेक्शन के बाद वैक्सीन मिली और दूसरे को नहीं मिली, और हमने दोनों को ऑब्जर्व किया, तो मुझ में क्योंकि मैंने वैक्सीन नहीं लगवाई थी तो मुझे दोबारा कोरोना हुआ, साथ में मेरी वाइफ जो वैक्सीन लगवा चुकी थी उसको फिर से दोबारा कोरोना हुआ और पिछली बार से ज्यादा तेज हुआ।
जी।
तो कहने का मतलब, जो हम आंख मूंद के अगर हम वैक्सीन की क्षमता पे भरोसा करें तो ऐसा सही नहीं होगा कीर्ति जी, हम गलती करेंगे। मैं सरकार से गुजारिश करना चाहूंगा कि ये जो हम अभी आंख मूंद पे सिर्फ वैक्सीन को हर चीज का रामबाण मान के उसके पीछे पड़े हैं, हमें पहले अपनी ये जो सोच है इसको बदलना पड़ेगा। अब हमारे पास दूसरा ऑप्शन क्या बचता है?
अच्छा, वैक्सीनेशन के बारे में एक चीज और को आपको बता दूं।
जी।
वैक्सीन पूरे भारत देश को ऐसे लगाना, समझ लीजिए कि आपके पास भारत देश को समझ लीजिए 1000 डब्बे की रेलगाड़ी है और हर डब्बे में 100 लोग बैठे हैं। जैसे ही आप एक सिरे से, और पानी भरने के लिए आपके पास 10 पंप है, जैसे ही आप एक सिरे से पानी भरना शुरू करेंगे, डिब्बे में बैठे हुए जो लोग हैं उस पानी को कंज्यूम करना शुरू करेंगे और by the time you start from one end to another end, मतलब जब तक आप शुरू के डब्बों में पानी भर के आगे पहुंचोगे, जो डब्बे में मौजूद व्यक्ति है वो उसको इस्तेमाल करेगा, पानी कम होता जाएगा। कहने का मतलब किसी भी समय ऐसा नहीं हो सकता कि पूरी गाड़ी में पानी भरा हो, यानी वैक्सीनेशन, एक तो वैक्सीन कम है, दूसरे आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, तो किसी भी समय ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी 70% पॉपुलेशन के अंदर वैक्सीन प्रोवाइडेड इम्यूनिटी हो। ये जो 70% पॉपुलेशन की बात मैं कर रहा हूँ, इसी को हम लोग हर्ड इम्यूनिटी बोलते हैं। HERD, herd immunity का मतलब होता है कि अगर किसी पॉपुलेशन के 70% लोगों के अंदर इम्यूनिटी है, भले वो इन्फेक्शन की वजह से यानी कि ओरिजिनल एंटीजन से मिली हो या फिर वैक्सीन की वजह से मिली हो, मतलब कि ओरिजिनल एंटीजन की एक रेप्लिका से मिली हो, किसी भी तरह से मिली हो, अगर 70% लोग इम्यून हैं किसी डिजीज के लिए, तो वो डिजीज का ट्रांसमिशन, जो नेचुरल चेन ऑफ ट्रांसमिशन है, वो रुक जाता है और वो डिजीज पैंडेमिक की तरह नहीं फैलती उस समाज में।
जी।
तो सरकार का सोचना सही है कि हम 70% लोगों में अगर लेवल ऑफ इम्यूनिटी मेंटेन कर लें जो प्रेजेंट वैक्सीन है उससे, तो हम ऐसा अचीव कर सकते हैं।
ओके।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा संभव नहीं है कि हम 70% लोगों में एक मिनिमम लेवल की इम्यूनिटी बना के रखें, वो भी कम से कम 2 से 3 साल के लिए। जो साधारण रूप से देखा गया है कि कोरोना लहर जो है वो 6 से 9 महीने पे आ सकती है, लेकिन मेरा मानना यह है कि ये हमारे जियोग्राफिकल और सोशल वेरिएशन पे डिपेंड करता है।
तो doctor Rajesh, all in ऑल आप ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं हम वैक्सीन पर भी निर्भर नहीं रह सकते क्योंकि हमारे अंदर जो नेचुरल एंटीबॉडी बन रही है।
तो अगर बिल्कुल हम आंख मूंद के वैक्सीन पे भरोसा नहीं कर सकते, हमें एक ऐसा सिस्टम बनाना होगा जो क्विक रिस्पॉन्स सिस्टम बने, चाहे वैक्सीन फेल भी हो जाए तो भी हम अपने लोगों को बिना ऑक्सीजन, बिना दवा की कमी से मरने से बचा सकें। और जब तक ये सिस्टम नहीं बनेगा, आप कोई भी वैक्सीन लगा लीजिए, ये खाली एक बायोलॉजिकल एजेंट है।
लेकिन डॉक्टर राजेश, फिलहाल के लिए तो वैक्सीन अनिवार्य है ना, लेकिन फिलहाल के लिए तो वैक्सीन लगवाना जरूरी हो गया है।
कीर्ति जी, आप मेरी बात नहीं समझी। मुझे 6 महीने में 2 बार इन्फेक्शन हुआ। साधारण रूप से माना जाता है कि अगर आपको एक बार कोरोना इन्फेक्शन हो गया तो आपके अंदर जो इम्यूनिटी आएगी वो कम से कम 3 से 6 महीने के अंदर ये रहेगी, ठीक है।
जी
तो ये जो दोबारा रीइंफेक्शन हुआ, इसका मतलब ये कि जो इम्यूनिटी मिली थी वो क्रेडिबल नहीं थी, ना सिर्फ मुझ में बल्कि मेरे परिवार के अन्य सदस्यों में। अगर मैं सिर्फ अपनी बात मानूं तो मैं एक अपवाद हो सकता हूं, क्योंकि मेरी डाइटरी हैबिट्स अलग हो सकती हैं, मेरा लिविंग स्टाइल अलग हो सकता है। लेकिन अगर मैं पूरे परिवार की बात करूं तो पूरे परिवार की इम्यूनिटी कम से कम 3 से 6 महीने टिकनी चाहिए थी, जो कि नहीं हुआ।
बिल्कुल।
इसका मतलब आप अच्छी से अच्छी वैक्सीन भी लगा लीजिए तो उस वैक्सीन के कंप्लीट कोर्स हो जाने के बाद भी जो आपकी क्रेडिबल इम्यूनिटी होगी वो 3 से 6 महीने से ज्यादा नहीं रहेगी।
और उस बीच में अगर वायरस दोबारा आया और हमारी 70% पॉपुलेशन ऐसी है जिसके अंदर इम्यूनिटी नहीं है, तो वो दूसरी लहर की शुरुआत होगी। तो क्या हम तैयार हैं? क्या हम इस बात के लिए तैयार हैं कि क्या भले ही भविष्य में तीसरी लहर आए?
तो जिस तरह से आप कह रहे हैं कि कोविशील्ड की पहली डोज देने के बाद 7-8 महीने जो रुकने की बात कही जा रही थी, तो उस कोविशील्ड की पहली डोज के बाद भी आप संक्रमित हो सकते हैं और दूसरी डोज लगाने के बाद भी आप संक्रमित हो सकते हैं।
कीर्ति जी, ये सारे फैसले सरकार के नीतिगत फैसले हो सकते हैं।
जी
मैं जो आपको बता रहा हूँ ये साइंटिफिक टेम्परामेंट है, ये साइंटिफिक बात है जो सच है, और इसके लिए आपको किसी सबूत की, किसी स्टडी की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये डायरेक्ट क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन है जो खुद एक डॉक्टर देख रहा है। ना सिर्फ मैं देख रहा हूँ, मेरी पत्नी भी स्वयं डॉक्टर है, वो भी देख रही है। तो बहुत सारी चीजों में हमारा जो डायरेक्ट क्लिनिकल इंटरवेंशन होता है या जो हमारा डायरेक्ट क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन होता है वो ज्यादा प्रभावी होता है।
ठीक है,
ये बात की रिसर्च का विषय है। फिलहाल के लिए हमें ये देखना है कि ऐसा मरीज जिसकी ऑक्सीजन कम हो रही है, जिसके शरीर में और भी परिवर्तन हो रहे हैं, हम उसको कैसे बचाएं, उसकी जान कैसे बचाएं।
ठीक है
मुझे इस बात से कोई मतलब नहीं उसको कोरोना हुआ है, क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है।
जी। डॉक्टर आदर्श, आपको क्या लगता है जिस तरह से डॉक्टर राजेश ये बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं वैक्सीन मिलने के बाद भी जो आपके अंदर नेचुरल एंटीबॉडी बन रही है उसको लेकर भी ये दावे किए जा रहे हैं अब तो कि 10 महीने तक आप सुरक्षित हैं, अगर आपको एक बार कोरोना हो जाता है तो आप 10 महीने तक संक्रमित नहीं होंगे, लेकिन इसकी भी पुष्टि जो कर रहे हैं उसके बावजूद भी जो लोग संक्रमित हो रहे हैं 6 महीने में 2 बार, उसको लेकर किस तरह के कदम उठाए जाएंगे?
जी, आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, क्योंकि देखिए हमारी बॉडी की जो इम्यूनिटी होती है वो एंटीबॉडीज पे डिपेंड करती है और एंटीबॉडीज जिन व्यक्तियों को जो है कोरोना पहले से हुआ है या उन्होंने जो है इसके वैक्सीन ले लिए हैं, तो इसके द्वारा हमारी बॉडी जो है वो क्या करती है कि इम्यूनिटी बूस्टअप करती है। और इम्यूनिटी कह सकते हो एक तरह से हमारी बॉडी की जो है आर्मी है, सेना है, जो बाहर के जो फॉरेन पार्टिकल्स हैं, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वायरस हो, कोई फंगल हो, इन सबको जो है रोकने का वर्क करता है। तो जिन लोगों में, सर का बिल्कुल सही कहना कि मतलब जिन लोगों में पहले से जो है कोरोना हुआ था, तो उन कोरोना के द्वारा जो है उसमें जो है उस टाइप की जो है वैक्सीन का फॉर्मेशन हो जाता है। वो वैक्सीन जो है बेसिकली कह सकते हो कि हमारे बॉडी में एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन कर देती है और वो एंटीबॉडीज जो है बेसिकली एक टाइम होता है जो तब तक जो है वो हमारे अंदर जो है लाइव रहते हैं और लाइव रह के जो है उस टाइप का कभी भी वायरस हमारे अंदर इंटेक करता है तो उससे अगेंस्ट लड़ने की जो है इम्यूनिटी जो है प्रोड्यूस करते हैं। तो इसलिए जो है ये अगर वैक्सीन लग भी जाते हैं और लगने के बाद हमारे बॉडीज में एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन हो जाता है तो हमें जो है इससे जो है निजात जो है लगभग एक निश्चित समय होता है।
डॉक्टर आदर्श, लेकिन वैक्सीन के जरिए आप एक वायरस ही हमारी बॉडी के अंदर डाल रहे होते हैं, जो पहला वायरस होता है उसे लड़ने के लिए आपको इम्यूनिटी बूस्ट करता है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो।
सही कह रहे हैं, ये एटीन्यूएटेड एंटीबॉडीज जो होते हैं वो कह सकते हो किल टाइप के वायरस ही होते हैं जो हमारी बॉडी में इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। जब कोई भी वायरस हमारे बॉडी में अटैक करेगा तो वो एक्टिव होकर उसको किल करने का वर्क करते हैं। जी।
ठीक है, तो डॉक्टर राजेश, मैं डॉक्टर राजेश पर आना चाहूंगी। जिस तरह से वैक्सीनेशन को वो लेकर कह रहे थे, डॉक्टर राजेश, अगर वैक्सीन के थ्रू हमारे अंदर वायरस ही डाला जा रहा है और दूसरे वायरस से लड़ने के लिए, उसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए उस चीज का अगर इस्तेमाल किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं हम इस पर थोड़ा भरोसा जताकर कर सकते हैं। हालांकि हम संक्रमित हो सकते हैं, लेकिन जो हमारे अंदर वैक्सीनेशन की जो वायरस वैक्सीनेशन के थ्रू डाला गया है वो भी तो कारगर होगी उसको अगर रोकने के लिए।
कीर्ति जी, आप बहुत सही प्रश्न पूछ रही हैं, बहुत ही अच्छा। इसको मैं इनोसेंट क्वेश्चन बोलूंगा, बहुत ही मासूम सवाल। इस पे जाने के पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा। एक चीज होती है सिम, एक चीज होती है एंटे। सिम का मतलब होता है, सिम का मतलब होता है जब आप सहजीविता की बात करते हैं, सिम्बियोसिस, साथ जीना। एंटीबायोसिस मतलब किसी चीज का विरोध करके विपरीत।
जी।
देखिए, एंटीबायोसिस का शब्द का मतलब होता है, एंटीबायोटिक देने का मतलब होता है कुछ ऐसा जो उस बायोटिक्स को खत्म करे, उस प्रकार के एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया को खत्म करे। तो जैसे एंटीबायोटिक्स होती है, एंटी बैक्टीरियल होती हैं, वैसी एंटीवायरल्स भी होती हैं, बहुत सारी इस प्रकार की मेडिसिन होती हैं। लेकिन ये जो बड़े पैमाने पे हमने, क्योंकि कोई भी वैक्सीन या कोई भी मेडिसिन जो भारत में या किसी भी देश में आती है या बायोलॉजिकल सिस्टम इस्तेमाल होती है, तो जब तक उसका लंबे समय का ट्रैक रिकॉर्ड ना आ जाए, सेफ्टी रिकॉर्ड, ये कह पाना बहुत मुश्किल होता है कि वो बायोलॉजिकल सिस्टम में कैसे बिहेव करेगी। रही बात वैक्सीन की, तो वैक्सीन बहुत अच्छा और बहुत प्रभावी माध्यम है इम्यूनिटी बूस्टअप करने के लिए। लेकिन समस्या क्या है, हमारे पास जैसे पोलियो की वैक्सीन थी, बहुत ही अच्छी वैक्सीन थी, क्रेडिबल इम्यूनिटी देती थी और उसका ट्रैक रिकॉर्ड था।
जी।
आप बात को समझिए कीर्ति जी, आप किस चीज से डील कर रहे हो। मैं कहता हूं कि जो HIV virus है, जो RNA virus है वो, और जो Coronavirus है ये भी RNA virus है, इसमें कुछ एनालॉगीज हैं। एनालॉगीज का मतलब कुछ सिमिलैरिटीज हैं। सिमिलैरिटी नंबर 1, दोनों RNA virus हैं। HIV virus को आए हुए 40 साल हो गए हैं, Coronavirus को आए हुए अभी करीब 1.5-2 साल हुए हैं।
जी।
दोनों ही वायरल इन्फेक्शन है। दूसरी सिमिलैरिटी, दोनों ही आपके इम्यून सिस्टम के साथ खेलते हैं। HIV virus आपके इम्यून सिस्टम को एकदम धीमा कर देता है, अल्ट्रा स्लो कर देता है, अल्ट्रा वीक कर देता है।
जी।
इसकी वजह से क्या होता है, कोई भी अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, तभी हम बोलते हैं acquired immuno deficiency syndrome, AIDS. मतलब आपकी इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि कोई भी बाहर का बैक्टीरिया, कोई भी बाहर का फंगस या कुछ भी, HIV patients में ट्यूबरक्लोसिस भी जानलेवा होता है, मलेरिया भी जानलेवा होता है, अमीबिक इन्फेक्शन भी जानलेवा होता है। इनफैक्ट कोई भी इन्फेक्शन HIV मरीजों के लिए जानलेवा इसीलिए हो जाता है क्योंकि HIV virus उनकी जो इम्यून सेल्स होती हैं, जो हेल्पर CD4 sales होती हैं, CD8 sales होती है, इनको कम करने लगता है। मतलब आपका इम्यून सिस्टम समाप्त हो जाता है, एकदम स्लो हो जाता है।
जी बिल्कुल।
Coronavirus क्या करता है, ये आपके इम्यून सिस्टम को हाइपर एक्टिवेट कर देता है। इसी वजह से सीवियर इन्फ्लामेशन मिलता है आपको लंग्स में। कोरोना वायरस में मरने की वजह क्या है कि लंग्स, पूरी बात सुनिए, ये आपके लंग्स के इम्यून सिस्टम को या बाकी बॉडी के इम्यून सिस्टम को हाइपर एक्टिवेट कर रहे हैं।
तो डॉक्टर राजेश, क्या हम, जी जी
मतलब दो वायरसेस हैं, दोनों आरएनए वायरसेस हैं और दोनों अलग अलग तरीके से आपके शरीर को क्षति पहुंचा रहे हैं। तो ये जो एनालॉगी जो मैंने आपको HIV virus और Coronavirus में बताई है, अगर आप इन चीजों का ध्यान रख के आप कोरोना ट्रीटमेंट स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करोगे तो आप फेल होगे। कीर्ति जी, सुनने में बहुत असहज लगेगा, लेकिन आप भी वयस्क हैं और ज्यादातर दर्शक हैं वो भी वयस्क होंगे। मैं खाली ये सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर HIV की कोई ऐसी वैक्सीन आ जाए कि वो 70% इफेक्टिव हो, तो क्या उसको लगाने के बाद लोग बिना कॉन्डोम के या बिना प्रोटेक्टिव या बैरियर मेथड के क्या सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के लिए रेडी होंगे? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि 70% अगर वैक्सीन प्रिवेंशन दे रही है तो उसके बाद भी 30% प्रोबेबिलिटी है कि अगर आपने बिना कॉन्डोम के या बिना बैरियर मेथड पहले सेक्स किया तो आपको HIV infection हो सकता है।
बिल्कुल, लेकिन मास्क तो बिल्कुल अनिवार्य है।
बिल्कुल वैसे ही जो अभी की प्रेजेंट वैक्सीन है, ये बिल्कुल इसीलिए वजह से मास्क अनिवार्य है।
जी डॉक्टर राजेश, लेकिन मास्क तो बिल्कुल अनिवार्य है और सोशल डिस्टेंसिंग बनानी है, लेकिन
वही तो मैं कह रहा हूँ, मास्क जो तरीका आप HIV control में देखते हो कि आपका जो पर्सनल सेक्सुअल बिहेवियर है या पर्सनल हाइजीनिक बिहेवियर है वो कैसा है, वही आपको HIV infection से बताता है।
तो आप ये कहना चाहते हैं कि एक तरह से अगर वैक्सीन रन को बढ़ाने से, जी डॉक्टर राजेश, क्या वैक्सीन रन को बढ़ाने से बेहतर है कि हम वैक्सीन की गुणवत्ता को और एक बार जांच लें, आप ये कहना चाह रहे हैं?
काफी हद तक वही चीज आपको कोरोना में देखनी पड़ेगी। मैं प्रेजेंट जो वैक्सीन हैं इनसे बहुत ज्यादा संतुष्ट नहीं हूं, और इससे ना संतुष्ट होने के दो रीजन है।
जी
पहला साइंटिफिक रीजन है जो मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरा जो रीजन है वो इसलिए कि वैक्सीन हमारे देश में सक्सेसफुल नहीं हो सकती। हमारी आबादी 100 करोड़ से ज्यादा है और इतनी बड़ी पॉपुलेशन को एक साथ वैक्सीनेट करना और वो भी एक लेवल तक वैक्सीनेशन बना के रखना, ये बिल्कुल वैसे ही जैसे 100 डिब्बे की रेलगाड़ी में जिसमें हर डिब्बे में 100 आदमी बैठे हैं, आप 10 पंप से पानी भरना शुरू करो। जैसे ही आप एक छोर से दूसरे छोर तक पानी भर के पहुंचोगे, जो शुरू के डब्बे उनमें पानी खत्म हो चुका होगा, यानी कि जो शुरू के लोग इम्यून थे जिनको आपने पहले वैक्सीन लगाई थी उनकी इम्यूनिटी जा चुकी होगी।
जी
मतलब वही एक सोर्स का काम करेंगे जिसमें वायरस डेवलप होगा, और अब जो वायरस डेवलप होगा वो इम्यून होगा, यानी जिसके ऊपर वैक्सीन भी काम नहीं करेगी। तो अब आप कहाँ जाओगे?
बिल्कुल, तो जी
क्या आपके पास कोई ऐसा सिस्टम है जिससे आप इस तरह से भारी पैमाने पर होने वाली जान की क्षति को बचा सको? नहीं है। उस पर विचार करना चाहिए। वैक्सीनेशन जैसा चल रहा है उसको चलने दीजिए सर। मैं उसके बारे में अभी कोई ठोस कमेंट नहीं करना चाहता, मैं और साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन उसके बारे में ढूंढ रहा हूँ। लेकिन फिलहाल जो मेरा साइंटिफिक टेम्परामेंट है, जो मेरी साइंस की समझ है, जैसा कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है कि
जी
सचिव वैद्य गुरु तीन जो प्रिय बोले भय आस, राज धर्म तन तीन कर होई बेगी नाश। तो जो डॉक्टर होता है, जो चिकित्सक होता है, वो वैद्य भी होता है, यानी कि मैं तो फिलहाल मैंने आपको जो बोला वो मेरी अपनी धारणा है, मेरे अपना मंतव्य है, हो सकता है मैं सही हूँ या गलत हूँ।
ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है डॉक्टर जी, ठीक है डॉक्टर राजेश, मेरे पास समय कमी, मैं आपको आगे भी सुनना चाह रही थी, लेकिन वक्त की नज़ाकत को देखते हुए बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर राजेश और डॉक्टर आदर्श हमारे साथ जुड़ने के लिए और चर्चा में शामिल होने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए। तो जिस तरह से डॉक्टर राजेश अभी बता रहे थे कि वैक्सीन की, हालांकि उन्होंने ये चीज़ साफ कर दी कि इसको लेकर जिस तरह की उन्होंने बातें करी उसको लेकर वैक्सीन पर किसी तरह के सवाल उठाने का उनका कोई मकसद नहीं था, लेकिन सिर्फ वो ये कह रहे कि इसे सुनिश्चित कर लिया जाए सरकार की तरफ से कि वैक्सीन की गुणवत्ता कितनी है और ये कितने हद तक, क्योंकि अभी जिन लोगों को वैक्सीन दी जा रही है और बाद में एक ये ड्राइव होती है वैक्सीन की कि इस इतने दिनों तक ये आपको प्रोटेक्ट करेगी, लेकिन उस ड्राइव को आप एक साथ हर किसी के अंदर नहीं डाल रहे क्योंकि हमारे पास जनसंख्या बड़ी है, चुनौतियां बड़ी है, लेकिन वैक्सीन खराब है, वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए, इस ओर आप अग्रसर मत होइएगा क्योंकि वैक्सीन ही हमारा सबसे बड़ा हथियार है इस वक्त कोरोना से लड़ाई में। अगर आप कुछ महीनों के लिए भी वैक्सीन से कुछ बच सकते हैं तो वो जरूरी है, लेकिन उनका कहने का मतलब था एक ड्राइव चलती है कि एक साथ हमने सबको एक ही वक्त पे वैक्सीन लगाई तो एक ही वक्त पर वो संक्रमण से बचे रहेंगे, लेकिन जो इस तरह से ज्यादा आबादी होने के चलते हमें कुछ कुछ लोगों को वैक्सीन लगानी पड़ी। तो सिर्फ उनका सवाल ये था कि क्या सरकार ये सुनिश्चित करेगी कि जो वैक्सीन ड्राइव रन जो चल रहा है उसको लेकर आगे खतरा खत्म हो जाएगा, कोरोना को लेकर जो खतरा बन रहा है वो कम पड़ जाएगा, क्योंकि HIV का भी एग्जाम्पल उन्होंने दिया। तो ये तमाम बातें वैक्सीन को लेकर भ्रम फैलाने के लिए थी, सिर्फ सरकार से ये सुनिश्चित और वैज्ञानिकों द्वारा ये सुनिश्चित करने के लिए है कि वैक्सीन को लेकर ये सुनिश्चित किया जाए कि वो 70% कारगर हो। फिलहाल के लिए बस इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ, लेकिन आप स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए। जैसे डॉक्टर राजेश और आदर्श ने बताया कि मास्क ही हमारा सबसे बड़ा हथियार है, तो उसको जरूर लगाइए और वैक्सीन भी जरूर लगवाइएगा।